खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क।
आज नवरात्रि का दूसरा दिन है। आज के दिन मां के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की उपासना की जा रही है। माता को ज्ञान, तपस्या और वैराग्य की देवी माना जाता है। कठोर साधना और ब्रह्म में लीन रहने के कारण इनको ब्रह्मचारिणी कहा गया है। विद्यार्थी और तपस्वियों के लिए इनकी पूजा बहुत शुभ और फलदायी होती है। जिनका चंद्रमा कमजोर हो, उनके लिए मां ब्रह्मचारिणी की उपासना अत्यंत अनुकूल होती है। मां ब्रह्मचारिणी की उपासना के समय पीले और सफेद वस्त्र धारण करना चाहिए। मां को सफेद वस्तुएं अर्पित करें, जैसे कि मिश्री, शक्कर या पंचामृत। पूजा के समय ज्ञान और वैराग्य का कोई भी मंत्र जप कर सकते हैं। माता के मंत्रों के साथ चंद्रमा के मंत्रों का भी जप कर सकते हैं। माता को चांदी की वस्तु भी समर्पित करें। इस दिन शिक्षा और ज्ञान के लिए मां सरस्वती की उपासना भी करें। मां को ब्रह्मचारिणी स्वरूप बेहद शांत, सौम्य और मोहक है। मान्यता है कि मां के इस दिन को पूजने से व्यक्ति को तप, त्याग, वैराग्य और सदाचार जैसे गुणों की प्राप्ति होती है। मां के इस स्वरूप को पूजन से साधक होने का फल मिलता है। मां ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से व्यक्ति को हर कार्य में सफलता मिलती है और वो हमेशा सही मार्ग पर चलता है। सब्सक्राइब करें ABNEWSINDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।